हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, current affairs चल रहा था, आप लोग लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं राजमार्ग यात्रा। राजमार्ग यात्रा क्या है? एक मोबाइल ऐप है जो National Highway Authority of India के द्वारा लॉन्च किया गया है। सीधी बात है, यहाँ पे प्रश्न यही पूछेगा कि राजमार्ग यात्रा क्या है। ये मोबाइल ऐप है, ऐसा दिमाग में जाएगा ही नहीं यदि आप पढ़े नहीं हैं तो। तो राजमार्ग यात्रा मोबाइल ऐप है, National Highway Authority of India के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें फास्टैग एवं जीपीएस आदि जैसी सेवाएं उपलब्ध रहेंगी। सड़क के यातायात के नियम आदि की पर्याप्त जानकारी होगी राजमार्ग यात्रा मोबाइल ऐप पर। स्टडी इन इंडिया पोर्टल, यह शिक्षा मंत्री विदेश मंत्री के द्वारा संयुक्त रूप से नई दिल्ली में लॉन्च किया गया है। इसमें भारत में विदेशी छात्रों के शिक्षा हेतु व्यवस्था देना और उन्हें बढ़ावा देने के लिए स्टडी इन इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया गया है। डी गुकेश या गुकेश डी क्लासिक चेस के लाइव रैंकिंग में भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बने हैं। ध्यान रहे, वैश्विक रैंकिंग में ये नौवें स्थान पर हैं, लेकिन भारत के पहले हैं। उन्नीस सौ सत्तासी से विश्वनाथ आनंद नंबर एक रैंक पर शतरंज खिलाड़ी बने हुए थे, जिनको हटा करके गुकेश डी नंबर वन खिलाड़ी बन गए हैं। अब विश्वनाथ आनंद भारत के नंबर दो खिलाड़ी हो गए हैं और विश्व के दसवें स्थान पर काबिज हैं। यानी विश्व के दस रैंक में दो रैंक भारत का है, नौवां और दसवां, जिनमें डी गुकेश नौवें स्थान पर, विश्वनाथ आनंद दसवें स्थान पर हैं। और वहीं भारत के तीसरे खिलाड़ी विदित गुजराती का रैंक भारत का तीसरा है। विश्व के नंबर वन खिलाड़ी कौन है? Magnus Carlsen. Magnus Carlsen विश्व के प्रथम शतरंज खिलाड़ी हैं। नया सवेरा योजना, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के द्वारा नया सवेरा योजना लॉन्च किया गया है। इसमें बीस हजार अल्पसंख्यक छात्र लाभ लाभान्वित होंगे। बीस हजार अल्पसंख्यक छात्र, नया सवेरा योजना। सोहिनी सिन्हा, ये भारतीय अमेरिकी हैं। साल्ट लेक सिटी में एफबीआई के फील्ड ऑफिस ऑफिसर की प्रमुख बनी, फील्ड ऑफिस की प्रमुख बनी हैं सोहिनी सिन्हा। टाइफून खानून, टाइफून खानून जापान और तिब्बत में आया हुआ चक्रवात है जिसने वहाँ पे तबाही मचाई है। टाइफून खानून, आपको ज्ञात होगा कि चक्रवात को कई जगह अलग अलग नाम से जानते हैं। तो अमेरिका और में हरिकेन, जापान चाइना में टाइफून, ऑस्ट्रेलिया में बिली बिली, भारत में चक्रवात के नाम से जाना जाता है।
विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 ये बर्लिन में आयोजित हुआ है। भारतीय महिला कंपाउंड टीम ने पहला स्वर्ण पदक जीता। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 जो जर्मनी के बर्लिन में आयोजित हुआ है और भारतीय महिला कंपाउंड टीम ने पहला स्वर्ण पदक जीता है। अरास डोर्स क्षेत्र ये तेल और गैस के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे बहुत भारी मात्रा में तेल और गैस का भंडारण प्राप्त हुआ है, इसलिए सऊदी अरब, कुवैत और ईरान के मध्य विवाद हो गया है, जिसमें एक तरफ सऊदी अरब और कुवैत हैं, वहीं दूसरी तरफ ईरान है। तो अरास जो है सऊदी अरब और कुवैत में उस क्षेत्र को अरास कहते हैं, ईरान वाले उसे डोर्स कहते हैं। तो इसलिए अरास और डोर्स क्षेत्र के नाम से विवादित ये भूमि सऊदी अरब और कुवैत तथा ईरान के मध्य विवादित है। झारखंड विधानसभा द्वारा प्रतियोगी परीक्षाओं में नकल हेतु विधेयक तीन वर्ष के जेल और पाँच लाख रुपए के जुर्माना के साथ पेश किया गया है। यानी वहाँ पे जो विधानसभा, इसके पहले गुजरात विधानसभा ने ऐसा विधेयक पास किया था। द वाटर चैलेंज, भारत में जल चुनौती से निपटने के लिए भारत सर्कल फाउंडेशन क्लब तथा इजराइल के मध्य समझौता हुआ है। द वाटर चैलेंज के मध्य यानी जल चुनौती से निपटने के लिए हमने इजराइल से के साथ समझौता किया है और हमारा जो प्रतिनिधित्व किया गया है सर्कल फाउंडेशन क्लब के द्वारा, जिसने इजराइल के मध्य समझौता करके द वाटर चैलेंज को भारत में चुनौती से यानी जल चुनौती से निपटने में कार्य करेगा। सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस के रूप में मनाया जाता है और राष्ट्रीय जेवलिन थ्रो के रूप में भी मनाया जाता है। ध्यान रहे, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2015 से मनाया जाता है। अच्छा, सात अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस क्यों मनाया जाता है? कोई कारण होता है किसी दिन को? जब 1905 में भारत में बंगाल विभाजन हुआ था और हमारे कुटीर उद्योग के रूप में सब कुछ समाप्त था, तो हमने राष्ट्रीयता को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में शुरू किया था सात अगस्त को। बंगाल विभाजन के विरोध में भी हमने राष्ट्रीय एकता पहचान के रूप में आंदोलन प्रारंभ किया था। तो उस दिन को हम ध्यान में रखते हैं और राष्ट्रीयता को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2015 से 7 अगस्त को मनाते हैं। अब राष्ट्रीय जैवलिन दिवस क्यों मनाते हैं? तो टोक्यो ओलंपिक में 7 अगस्त को नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक करके स्वर्ण पदक जीता था, इसलिए हम राष्ट्रीय जैवलिन थ्रो भी दिवस मनाते हैं। स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत 7 अगस्त 1905 को हुआ था। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। ये तो खैर इतिहास है, आप लोगों को पता है, ज्ञानी हैं आप लोग।
आदित्य स्वामी, आदित्य स्वामी विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप बर्लिन में आयोजित हो रहा है। ये तो व्यक्तिगत विश्व चैंपियन का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला हो गई हैं। सबसे कम उम्र, मात्र सत्रह साल की उम्र में ये विश्व चैंपियन बन गई हैं आदित्य स्वामी। हाल ही में सरकार ने किस कक्षा तक के पाठ्यक्रम में स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा को अनिवार्य कर दिया है? कक्षा एक से बारह तक। डॉक्टर हुन मैनेट ये कंबोडिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। कंबोडिया, कंबोडिया की राजधानी नामपेन, जो आसियान का एक सदस्य देश है, इनके प्रधानमंत्री बने डॉक्टर हुन मैनेट। गुरु गोरखनाथ बोर्ड, अब देखो योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश हैं, गोरखनाथ मंदिर के पुजारी हैं। अब राजस्थान सरकार ने सोचा क्यों ना गुमराह किया जाए लोगों को, या हो सकता है काम ही करना चाहती हो राजस्थान सरकार। गुरु गोरखनाथ बोर्ड बनाया राजस्थान सरकार ने, उसमें योगी, जोगी और नाथ संप्रदाय के पिछड़े वर्गों के कल्याण के लिए कार्य किया गया है। दुबई यूएई का एक शहर है। हमदान बिन मोहम्मद स्मार्ट विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हुआ है? दुबई में हुआ है, दुबई यूएई में है, और हमदान बिन मोहम्मद स्मार्ट विश्वविद्यालय में। जीवन प्रत्याशा, पुरुष का जीवन प्रत्याशा सबसे ज़्यादा स्विट्जरलैंड में है, उसके बाद स्वीडन में है, फिर ऑस्ट्रेलिया में है, फिर जापान में है। वहीं महिला सबसे ज़्यादा जीवित रहती हैं समय तक जापान में। जीवन प्रत्याशा पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं की ज़्यादा होती है। जापान की जीवन प्रत्याशा में लगातार दूसरे वर्ष गिरावट हुआ है, इसलिए पुरुष जीवन प्रत्याशा में चौथे स्थान पर पहुंच गया है। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशन का आधुनिकीकरण किया जाएगा? अमृत भारत स्टेशन इसलिए शुरू किया गया है कि इस रेलवे स्टेशन का आधुनिकीकरण किया जाए। पूरे भारत के 508 रेलवे स्टेशन को आधुनिक रूप से सुसज्जित किया जाएगा, जिनमें राजस्थान के 55, उत्तर प्रदेश के 55, बिहार के उनचास, यानी राजस्थान और उत्तर प्रदेश के 55 55 और बिहार के उनचास, ऐसे टोटल मिला के 508 हैं।
प्रार्थना थोम्बारे, प्रार्थना थोम्बारे स्पेन में महिला टेनिस हाईकोर्ट स्पर्धा में युगल खिताब जीता है। प्रार्थना थोम्बारे ने युगल खिताब जीता है स्पेन में महिला tennis high court, tennis court, ये हाई कोर्ट गलत लिखा है, यहाँ पे महिला टेनिस कोर्ट स्पर्धा है, युगल में खिताब जीता गया है। सुवाल्की गैप, सुवाल्की गैप क्या है? तो भैया ये लिथुआनिया के पास में है, रूस, बेलारूस और पोलैंड के सीमा, यानी लिथुआनिया पोलैंड के सीमा पर है सुवाल्की गैप। और एक चर्चा में रहा है इसलिए जो है यहाँ पर मैंने दे दिया है। NCLT national company law tribunal, Zee entertainment व सोनी पिक्चर्स नेटवर्क्स इंडिया के विलय को मंजूरी दिया गया है। नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल ने जी इंटरटेनमेंट व सोनी पिक्चर्स नेटवर्क्स इंडिया के विलय को मंजूरी दी है। सुस्वागतम सर्वोच्च न्यायालय परिसर में स्वागत हेतु सुप्रीम कोर्ट द्वारा लॉन्च ऑनलाइन पोर्टल है सुस्वागतम। ये प्रश्न पूछ सकता है कि सुस्वागतम पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो सर्वोच्च न्यायालय यानी भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023 का आरंभ कहाँ किया गया है? तो ये बेंगलुरु कर्नाटक में किया गया है। इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023 आरंभ किया गया। उत्तर प्रदेश में 9 अगस्त में काकोरी ट्रेन जो कार्य हुआ था उसे का नाम बदल करके काकोरी ट्रेन एक्शन की अट्ठानवीं वर्षगांठ पर मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम भी शुरू किया गया। ध्यान रहे, पहले काकोरी ट्रेन डकैती के नाम से जाना जाता था, बाद में इसका नाम बदल करके हमारे मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया। और उसके बाद में अब अट्ठानवीं वर्षगांठ जब मनाया गया इस बार, तो उन्होंने एक कार्यक्रम भी शुरू किया, मेरी माटी मेरा देश। कुपवाड़ा जम्मू कश्मीर में है। एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस की स्थापना किया गया है कुपवाड़ा। पहले ध्यान रहे, कई बार ऐसा होता था कि जो लास्ट में बॉर्डर पे कोई गांव होता था तो उसे अंतिम गांव बोला जाता था। मोदी जी ने कहा है कि अब बॉर्डर के गांव को प्रथम गांव का दर्जा दिया जाएगा, अंतिम गांव का नहीं। उसी तरह का जो जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा है एलओसी के पास में, वहाँ पे पोस्ट ऑफिस है, उसे भारत का पहले पोस्ट ऑफिस की स्थापना का दर्जा दिया गया है।
इंटरनेशनल रेजिलियंस इंडेक्स 2023, भारत दक्षिण एशिया क्षेत्र में छठवें स्थान पर है। नंबर एक पे भूटान है, नंबर दो पे बांग्लादेश, नंबर तीन पे मालदीव है। तो इंटर इंटरनेट रेजिलिएशन रेजिलियंस इंडेक्स में भारत नंबर छः पर है, दक्षिण एशिया में भूटान नंबर एक पर है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।